वेल्कम बेक टू पर्फेक्ट विशन क्लास चेप्टर नमबर टेन हेलो आलकेन एंड हेलो एरिन चलो नेक्स्ट क्लास में चलते अब टॉपिक का नाम है नेचर ओफ सी एक्स बॉन्ड बहुत चुटा सा टॉपिक है लेकिन नीट में एंसी क्यों कहीं बार आए जो हेलो आलकेन या हेलो एरिन में सी एक्स बॉन्ड बन रहा है उनका नेचर क्या होगा वो तो सिंपल तरीके से समझो अलकाइल ग्रूप है इस एक के लिए चेंड ऑफ में अब हैलो जन कि एलेक्ण नेगि एकिटिविटि कार्बन से ही होगी है उलेक्ट्रो नेगिटिविटि ज्यादा होगी मतलब यहां पर जो कोविछिदेंट है sharing of electrons वो किसकी तरफ ज्यादा सिफ्ट होगा हेलोजन की तरफ ज्यादा सिफ्ट होगा उसकी वज़े से हेलोजन पर partial negative charge और कार्बन के उपर या अलकाइली एराइल ग्रूप के उपर कौन सा चार्ज होगा partially positive charge होता है इसकी वज़े से जो हेलो आलकें या हेलो तो इरीन के अंदर cx बॉन बन रहा है वो कौन सा बॉन हुआ Polar covalend बॉन होगा यहां पर तो कौन सा बॉन बना यहां पर इस आ पॉलर कोवेलेंट बॉन है कि तो polar कोवेलेंट बॉन किसकी वज़े से बना इलेक्ट्रो नेगिटिविटी डिफ्रेंस की वज़े से बन रहा है चलो अब इसी से रिलेटेट कुछ एक्जामपल ले लेते हैं फर्स्ट बॉंड लेंथ पढ़ते हैं चलो बॉंड लेंथ के अंदर हैलो जन में फ्लोरिन, क्लोरिन, ब्रोमिन सब हो सकते हैं किसकी बॉंड लेंथ किसमें ज्यादा होगी तो सिंपल सा समझ सकते हैं कि क्लोरिन एक्टम में मान लो यह और फ्लोरिन एक्टम की साइज तो स्मॉल तो फ्लोरिन क्या होगा स्मॉल साइज में होगा तो यहाँ पर जो बॉंड लेंथ बन रही है इतनी होगी चलो कार्बन तो वही साइज है लेकिन क्लोरिन की साइज अब क्या होगी atomic radius बढ़ेगा chlorine का तो यहाँ पर chlorine की atomic radius बढ़ रही है तो यहाँ पर जो bond length मिलेगी उससे थोड़ी ज्यादा होगी next उसके बाद carbon यहाँ पर है bromine उसके atomic radius तो और ज्यादा है तो यहाँ पर atomic radius क्या होगी और ज्यादा and then carbon and iodine और आयोडिन सबसे बढ़ा है यहाँ पर तो क्या होगा atomic radius आयोडिन की ज्यादा तो कौन सा order मिलेगा हमें bond length यहाँ पर तो simple सी चीज़ है top to down जब group में जाएंगे तो atom की radius बढ़ेगा atom की radius बढ़ेगी तो जब bond है तो bond length भी क्या होगी तो उनकी बढ़ने वाली है तो यहाँ पर bond length किसकी ज्याजा तो order कौन सा मिल रहा है तुमें CI की bond length सबसे ज्यादा ओके बहुत simple answer है easily समझ जाओगे चलो second number bond enthalpy bond enthalpy या bond dissociation energy चलो कौन सा bond आसानी से तूट जाएगा और कौन सा bond break होने में energy ज्यादा चाहिए किसमें bond enthalpy ज्यादा होगी तो जिसकी bond length कम होगी वो तो order क्या मिलेगा bond enthalpy का order क्या मिलेगा यहाँ पर bond dissociation enthalpy का order क्या मिलेगा तो सबसे ज्यादा bond enthalpy मतलब यह bond तोडने के लिए हमें क्या चाहिए energy सबसे ज्यादा चाहिए क्योंकि bond length उसकी कम है तो यह तो क्या होगा आसानी से release हो जाएगा यह क्या होगा easily release हो जाएगा easily तूट जाएगा bond length पहुत ज्यादा है तो bond enthalpy का order क्या मिलेगा हमें यहाँ पर CF, CCL, CBR, and CI तो bond enthalpy किसकी ज्यादा bond strength किसकी ज्यादा CF की ज्यादा तो सीधा सा order और 21 21 में MC क्यू था यह 21 या 20 need के अंदर यह MC क्यू था यह order वाला which of the following is correct for bond length of inhaloalken, halide compound के अंदर तो सीधा सा answer है कुछ भी नहीं करना यहाँ से ही समझ में आ जाएगा तुम्हें third number जो है न वो special है exception case है कैसे है वो तो third number में पूछा है तुम्हे dipole moment चलो dipole moment कैसे निकालते हैं तो dipole moment निकालने का formula dipole moment is equal to q into d q मतलब charge है d क्या होता है distance होता है अब dipole moment किसकी ज्यादा हमें पता है fluorine की electronegativity सबसे ज्यादा है fluorine की electronegativity पूरे periodic table में सबसे ज्यादा फिर भी यहाँ पर dipole moment किसकी ज्यादा आ रही है CCL की आ रही है ज्यादा समझना क्योंकि exception case है exam के लिए most important है exception case है तो चलो first dipole moment किसकी आ रही है यहाँ पर CCL की dipole moment सबसे ज्यादा आ रही है next उसके बाद fluorine आ रहा है और difference नहीं है इसके dipole moment around कुछ 1.84 है और इसके around कुछ 1.82 है dipole moment then इसके बाद और exception case से समझना यह अब ऐसा क्यों हुआ वो इस तरह क्यों हो रहा है वो समझना बना dipole moment किसका ज्यादा होना था fluorine में fluorine ज्यादा इलेक्ट्र नेगेटिव है कार्बन की यहाँ पर chlorine की compare में तो अगर मान लो दोनों के बीच में एसे example मान लो यह C और यह F है fluorine more electronegative और दोनों के बीच में electronegativity क्या है difference ज्यादा है तो charge तो दोनों का ज्यादा होना चाहिए चार्ज दोनों का क्या होना चाहिए ज्यादा होना चाहिए difference तो इसलिए answer क्या होना चाहिए था fluorine वाला answer आना चाहिए था लेकिन कौन आ रहा है यहाँ पर chlorine आ रहा है क्योंकि यहाँ पर दूसरा एक और factor है दूसरा कौन सा factor है देखो charge के अलावाद दूसरा कौन सा factor है distance तो distance factor चार्ज के फेक्टर से ज्यादा डॉमिनंट है इसके लिए आंसर क्या होगा तो डिस्टन्स फेक्टर है ना क्लो सी सील बॉन्ड के अंदर डाइपल मॉमेंट के लिए डिस्टन्स का फेक्टर जो है वो ज्यादा डॉमिनंट है किसके कंपैर में चार्ज की कंपैर में फिर उ पुस्ट एलेक्ट्रो नेगिटिव एलेजमन्ट ए लेकिन मोस्टि इलेट्रोन गेन एंथाल्पी किसके ज्यादा होती है Esse पिए एलेक्ट्रोन Moo नेनथाल्पी सबसे ज्यादा किसके होती है ह है है तो इक्ल॓रिन आता है है कि याद आ बहुत ज़्यादा है, gain enthalpy भी ज़्यादा होगी, लेकिन problem क्या आ रही है, fluorine की size बहुत small है, अब बहुत small होने की वज़े से electron की density क्या है, वहाँ पर ज़्यादा है, और repulsion होने की वज़े से electron gain enthalpy क्या हो जाती है, उसके कम हो जाती है, तो यहाँ पर chlorine क्यों answer आ रहा है, वो भी समझना हो, कि एक exception और case लेड़ा हो में, अलग से question है, fluorine small size में होता है, small size की वज़े से electron की density क्या होती है, उसके अंदर, ज्यादा होगी, electron density ज्यादा होगी, तो अगर electron आ रहा है, तो उस वक्त तो propulsion करेगा थोड़ा, जबकि chlorine के अंदर क्या है, आसपास के अंदर, outermost orbit में electron की density कम हो जाती है, तो electron gain enthalpy किसकी ज्यादा होती है, chlorine की ज्यादा होती है, तो यह भी exception case होता है, और इससे related बढ़िया सा 11 के अंदर class है न, record किया हुआ है, electron gain enthalpy, पूरा detail के अंदर है, उसके related जितने भी MC के हो, सब कुछ solve के हुए, तो वो वीडियो भी देख ले न, तो तीन चीज़े यहाँ पर, nature of CX bond, nature of CX bond के अंदर क्या होगा, यहाँ पर covalent bond है, लेकिन covalent bond कौन सा होगा, it is a polar covalent bond, किसकी वज़े से due to the difference between the electronegativity, electronegativity halogen की ज्यादा होगी, तो it's become the partial negative और यह partial positive होगा, तीन factors यहाँ पर हमें पढ़ने example के अंदर, सबसे पहले bond length क्या होगी, अगर monlo fluorine है, chlorine है, bromine है, iodine है, तो simple से चीज़ें, जैसे top to down जा रहे है, iodine की तरफ, atom की radius बढ़ रहे, atom की radius बढ़ेगी, तो bond length भी क्या होगी, increase होगी, तो bond length सबसे ज़्यादा किसकी होगी, यहाँ पर, CI की bond length सबसे ज़्यादा होगी, second number आजाओ, bond enthalpy, तो bond enthalpy किसकी ज़्यादा है, यहाँ पर bond तोडने के लिए जो energy चाहिए, bond dissociation enthalpy के बात कर रहा है, तो यह bond क्या होगा, strong होगा, strength ज़्यादा होगी, तो इसकी bond dissociation enthalpy क्या होगी, ज़्यादा होगी, third number पर dipole moment पढ़ना है, और यह important है, तो dipole moment के अंदर क्या है, exception case है, पहले कौन आ रहा है, CCL आ रहा है, इसका dipole moment CF से थोड़ा ज़्यादा है, और reason क्या है, यहाँ पर तो dipole moment निकालने का जो formula है, तो CL के अंदर distance वाला formula, dominant factor होता है, compare to charge, इसकी वज़े से यहाँ पर क्या हो रहा है, इसकी dipole moment CF से थोड़ी ज़्यादा होती है, और एक extra point है यह तो, electron gain enthalpy में कौन उपर है, chlorine सबसे, पूरे periodic table में electron gain enthalpy सबसे ज़्यादा किसकी है, chlorine की होती है, और most electronegative element कौन है, पूरे periodic table में, fluorine होते हैं, तो यह था nature of CX bound.